स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके ही चैनल socialbiku पे। काफ़ी महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन आपके साथ साझा की जाएगी। जी हाँ, जैसा कि आप सभी को पता है, आज का दिन चार ग्यारह सन 2022 यानी चार नवंबर 2022 का है। दिन है शुक्रवार का और आज बहुत बड़ा निर्णय E P S ninety five pensioners के लिए आने वाला है। ये काफ़ी महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन उससे रिलेटेड मैं आप सभी के साथ साझा करने वाला हूँ, जो कि पेंशन से जुड़ा हुआ है, Supreme Court से जुड़ा हुआ है, वो इन्फॉर्मेशन मैं आप सभी के साथ साझा करने वाला हूँ। जैसा कि मैंने पिछले कल के वीडियो में आप लोग को update दे रखा था कि जो Supreme Court में मैटर चल रहा है उसका सुनवाई जो है ग्यारह आठ दो हज़ार दो हज़ार बाईस में ही कंप्लीट हो चुका है, सिर्फ Judgement देना बाकी है। उस Judgement के पूरे डिटेल मैंने आपको कल भी साझा किया था। आज कुछ उससे एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ, जैसे किस कोर्ट में सुनवाई होने वाली है, टाइमिंग क्या है, बाकी और भी जो डिटेल्स हैं। तो मैं आपको बता दूँ, Supreme Court आप जैसा कि आप देख पा रहे हैं सामने, मेरे सामने एक पीडीएफ है। इस पीडीएफ में काफ़ी कुछ है जो कि इस केस की सुनवाई से रिलेटेड है। सबसे पहला बात है कि इसके यहाँ पर आप देख सकते हैं कोर्ट नंबर, कोर्ट नंबर तेरह में जो है इसकी सुनवाई होगी, यानी जो फैसला आने वाला है वह है कोर्ट नंबर थर्टीन में। दो के चीफ जस्टिस हैं, अनिरुद्ध बोस, विक्रम नाथ। दो चीफ जस्टिस रहेंगे जो इसकी सुनवाई करेंगे। टाइमिंग है साढ़े दस बजे। साढ़े दस बजे सुबह में इसका Judgement जो है वो आ जाएगा और ये काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन और अदर्स जो केसेस लिस्टेड हैं, इन सभी में करीब सड़सठ केसेस ऐसे हैं जिसकी सुनवाई हो चुकी है और इस पर सिर्फ फैसला आना आना रह गया, यानी फैसला जो है आज आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं डेली केस लिस्ट है, बाकी सब ये पूरे केस की डिटेल है। दस पेजेस का ये डिटेल है, इसको आप चाहें तो वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं। हालांकि जो मेन जो कोर इन्फॉर्मेशन होता है, यानी किसी चीज़ की जो मूल बात होती है, वह मैं आपको जनरली एक्सप्लेन करके बता देता हूँ। बाकी और डिटेल जानने के जो लोग इच्छुक हों वो वीडियो को देख सकते हैं, पॉज करके पढ़ सकते हैं, socialbiku डॉट को की वेबसाइट पे जाके देख भी सकते हैं। आपको बता दूं कि जो टाइमिंग है वो साढ़े दस बजे का है, तो ऐसा नहीं है कि साढ़े दस बजे आपको फैसला देखने को मिल सकता है। हो सकता है वो ग्यारह भी बज जाए, साढ़े ग्यारह भी बज सकता है, या फिर बारह भी बज सकता है, या फिर शाम के तीन चार भी बज सकते हैं फैसला आने में। यह कोर्ट है, इसमें थोड़ा आगे पीछे डिले हो सकता है, लेकिन इन डेट आज ही का है तो फैसला भी आज ही आपको देखने को मिलेगा। घंटे दो घंटे तीन घंटे आगे पीछे ज़रूर हो सकता है। कोर्ट नंबर थर्टीन में, थर्टीन में इसका Judgement आने वाला है। तो ये कुछ नया महत्वपूर्ण update था जो भी आपके, जो कि मैंने आपके साथ साझा किया है। आपके कोई राय होंगे तो कमेंट में दीजिएगा, share करिएगा ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक। मिलते हैं कुछ ही क्षण में कुछ नए जानकारी के साथ फिर से। अपने इस दोस्त को इजाज़त दीजिए, अपना बहुत ख्याल रखिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।